अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं chicken banjara tikka बिना ओवन के और बिना तंदूर के, यानी कि कढ़ाई या फ्राई पैन के अंदर कह लीजिए। अच्छा, वैसे मैंने कुछ टिक्कों की recipe मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहां चेक कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए चलिए सबसे पहला मैरिनेशन कर लेते हैं। तो ये फर्स्ट मैरिनेशन है, उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिएंगे 500 ग्राम चिकन बोनलेस, चर्बी निकाल लीजिए, मीडियम पीसेस कर लीजिए, 2-3 पानी से धो के 10-15 मिनट के लिए साइड पर नितारने छन्नी के ऊपर रहने दीजिएगा। अगर आपके पास समय ना हो तो आप पैट ड्राई कर सकते हैं। वैसे मैंने थाई पोर्शन लिया है, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं चिकन का। थाई पोर्शन है ना थोड़ा जूसी होता है, मैं हमेशा इसके लिए वो इस्तेमाल करती हूँ। आधा या पौना छोटे चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए, स्वाद अनुसार डालिएगा। 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। मैं एक छोटा सा नींबू था तो मैं पूरा नींबू का रस डाल रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ नींबू बड़ा हो तो आधा ले सकते हैं, और आप ज़्यादा खटास नहीं खाते हो तब भी आधा ही नींबू लीजिएगा। वैसे मेरा बहुत ज़्यादा छोटा था तो मैंने साबुत पूरा डाल दिया है उसका जूस। सबको मिक्स कर लीजिए और इसे मैरिनेट करने के लिए आधे घंटे के लिए साइड पर रख दीजिए। चलिए अब जब तक चिकन मैरिनेट हो रही है हम सेकेंड मैरिनेशन की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं 3 हरी मिर्चियाँ ले रही हूँ, आप आपके स्वाद अनुसार ले सकते हैं और इसे काट दीजिए रफली। यहाँ पर 1 इंच का अदरक का टुकड़ा भी रफली काट लीजिए इस तरीके से। एक मुट्ठी टाइटली पैक्ड कोथमीर यानी कि हरा धनिया को धोकर इस तरीके से रफली काट लीजिए, इसे भी साइड पर रख दीजिए। ये 11-12 बड़ी कली लहसुन की है, इसे भी मैं रफली काट लेती हूँ। जब आप इन चारों को रफली काट लें तब सारों को मिक्स कर लें और बोर्ड के ऊपर ये जो छुरी है इसकी मदद से बारीक बारीक काटते जाएं, ऐसे देखिए। तो इससे क्या होगा ना, ये जो सारे मसाले के जो जो फ्लेवर है ना एक दूसरे में इन्फ्यूज होंगे, तो हमारा ये जो टिक्का है बंजारा वाला, इसे करने से बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल हो जाएगा। अच्छा, अब आप चाहेंगे कि मैं Chopper के अंदर डाल दूं ये सारी चीज़ों को और चॉप कर लूं, तो वो आप कर सकते हैं। मशीन Chopper और हैंड Chopper जो आता है उनमें डालकर आप कर सकते हैं, बट बेस्ट रिजल्ट्स के लिए मैं आपको कहूँगी कि आप इसी तरीके से बोर्ड पे कीजिएगा। तो ये देखिए कितने बारीक हो गए और उसके साथ साथ फ्लेवरफुल हो जाएंगे, तो हमारे मैरिनेशन के अंदर हम डाल देंगे। चलिए ये सारा बारीक हो चुका है, मैं इसे साइड पर रख देती हूँ। एक प्याली के अंदर आप आधा कप गाढ़ी दही डाल दीजिए। वैसे आप गाढ़ी दही डालने के बजाय आपके पास पतली दही हो तो 3/4 कप जितनी दही को आप छन्नी के ऊपर छानने रख दीजिए। 10-15 मिनट के बाद इसमें डाल दीजिएगा तो आपको अच्छी गाढ़ी दही मिल जाएगी। अब इसमें डाल दीजिए चुटकी भर नॉर्मल हमारा जो नमक आता है वो।
थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच भुना और पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। आप एक छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं, मैंने थ्री फोर्थ डाला है, और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काला नमक। अब एक छोटा चाय का चम्मच कसूरी मेथी को हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए इस तरीके से। अब यहाँ पर मैं तीन टेबलस्पून भरकर राई का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल, बेस्ट इसी के साथ लगेगा, तो कोशिश कीजिएगा कि आप मस्टर्ड ऑयल ही डालें। तीन टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल डाल दीजिए। ये पेस्ट को सारे को मिक्स कर लीजिए। अच्छा, आप जो हरी मिर्च, लहसुन और वो सब काट के रखा है वो भी इसके अंदर डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और मिक्स हो जाए तो चिकन जो मैरिनेट करी हुई है उसको इसमें <laughs> डाल दीजिए या इसको उसमें डाल दीजिए, आइदर ऑफ the thing. और मिक्स करके मैरिनेट करने आप चाहें तो रात भर भी रख सकते हैं और नेक्स्ट डे बना लीजिए, ढक कर फ्रिज में रख दीजिएगा और नेक्स्ट डे बना लीजिएगा। या फिर आप चाहें तो सेम डे बनाना चाहते हैं तो दो तीन घंटे के लिए इसे मैरिनेट करने के लिए ढक कर फ्रिज में रख दें, या फिर अगर क्लाइमेट अच्छा हो और ठंडा हो तो आप ढक कर बाहर भी रख सकते हैं। अच्छा, नमक चख लीजिएगा, एडजस्ट करने जैसा लगे तो एडजस्ट करके फिर ही रखिएगा मैरिनेशन के लिए। चलिए, मैं दो घंटे हो चुके हैं मैरिनेट होके, तो यहाँ पर एक कढ़ाई लीजिए या फ्राई पैन लीजिए, मैं कढ़ाई ले रही हूँ। एक दो टेबलस्पून मक्खन और थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और वो मेल्ट हो जाए फास्ट आंच पर तो चिकन को डाल दीजिए मैरिनेशन के साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर, और इसे फास्ट आंच पर दो तीन मिनट तक बार बार चलाते हुए चिकन को फ्राई कर लीजिए। जब दो तीन मिनट हो जाएंगे ना तो चिकन का कलर चेंज हो जाएगा। जब चिकन का कलर चेंज हो जाए दो तीन मिनट के बाद तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और इसे ढक कर बारह तेरह मिनट तक पकने दीजिए। आप चाहें तो खुला भी रख सकते हैं, आप चाहें तो कढ़ाई के बजाय फ्राई पैन में भी बना सकते हैं। हाँ, मैंने कढ़ाई में डाला है। चलिए, अब मैं इसे बारह तेरह मिनट के लिए ढक कर पकाने रख देती हूँ स्लो आंच पर। चलिए, बारह तेरह मिनट हो चुके हैं। साइड पर मैंने कोयला जलाने रख दिया है। चूल्हा फास्ट आंच कर दीजिए। चिकन हो चुकी है, बारह तेरह मिनट में आराम से हो गई है, क्योंकि बारह तेरह मिनट मैंने ये पकाया और तीन मिनट पहले भी तो पकाया था ना। तो अब इसे फास्ट आंच पर, अब यहाँ दो तीन तरीके हैं पकाने के, तो आप पूरी तरीके से ड्राई कर लीजिए। और अगर आप पूरी तरीके से ड्राई करना चाहते हैं ना तो फ्राई पैन ही लीजिएगा। अब आप पूरी तरीके से ड्राई कर लीजिए, ड्राई हो जाए और नीचे चिटकने लगे आपके फ्राई पैन के ऊपर, तो उलट पलट करते हुए जो डार्क स्पॉट्स आते हैं ना, जो ग्रिलिंग स्पॉट्स, वो दिला दीजिए। जब वो ग्रिलिंग स्पॉट्स आ जाए उलट पलट करते हुए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और उन्हें निकाल लीजिएगा और फिर टांडा दे दीजिएगा, कोयले का टांडा दे दीजिएगा। अब यहाँ दूसरा तरीका ये है कि मैं पूरी तरीके से इसे ये नहीं कर रही हूँ, ड्राई आउट नहीं कर रही हूँ। मैं एकदम जब थोड़ा बहुत रह जाएगा और तेल एकदम छूटने लगेगा, बस वहां तक ही मैं इसे पका रही हूँ। मैं पूरी तरीके से ड्राई आउट नहीं कर रही हूँ।
जब इस तरीके से तेल छूटने लगे और चट चिटका चिटका सा मसाला मिले तो चूल्हे को कर दीजिए बंद। चम्मच की मदद से ये जो ऊपर का जो आप तेल है ना, ऐसा टिल्ट करेंगे ना, आपकी कढ़ाई ली है या फिर फ्राई पैन लिया तो आपको ये तेल पूरा मिल जाएगा। ये मक्खन है, इसमें तेल है और फिर बढ़िया सा राई का तेल है, तो ये सारा एक प्याली के अंदर निकाल लीजिए। अच्छा अच्छा कोई बात नहीं है, आप टेंशन मत लीजिए, ये तेल हम इस्तेमाल करने वाले हैं हमारे ग्रिलिंग के लिए। वो कैसे मैं आगे बताती हूँ। तो ये मैं सारा पहले तेल निकाल लेती हूँ और जब तेल निकाल लें तो बीच में एक स्टील की वाटी रख दीजिए, गरम कोयला रख दीजिए उसके अंदर और क्विकली तेल, घी या मक्खन डाल दीजिए और क्विकली ढक दीजिए। कोयले का टांडा देने से ऐसा लगेगा कि हमने तंदूर पर पकाया है। चलिए मैंने 6-7 मिनट रखा है, इसे निकाल लीजिए और ये कोयले को फेंक दीजिएगा। अब यहाँ 2-3 तरीके हैं ग्रिल करने के। कांटे के अंदर डालिए चिकन पीस को और डायरेक्टली गैस के ऊपर रखकर उसे चारों ओर से ग्रिल कर लीजिए। इसी तरीके से एक एक पीस को आप ग्रिल कर लीजिए। अब दूसरा तरीका ये है कि चिमटा तो घर पे होता ही है, वो लीजिए और उसे डायरेक्टली चूल्हे के ऊपर आग पर रखकर इसे बार-बार चलाते जाएं, उलट-पलट करते हुए उसे ग्रिल कर लीजिएगा। तो वो दूसरा तरीका है, बट मैं तीसरे तरीके से कर रही हूँ। तीसरा तरीका ये है कि मैं एक सीख आती है ना, जो स्टील की मेरे पास सीख है, इसे सीख कहते हैं बाय the way. ये सीख के अंदर मैं सारी जो चिकन पीसेस है, सिर्फ रफली चिकन पीसेस सारी सीख के अंदर मैं लगा देती हूँ, तो 2-3 सीख लग जाएगी। पर ये देखिए मसाला मैंने रहने दिया ना, तो क्योंकि मैं मसाला बाद में ऊपर से लगाकर खाऊंगी उसके ऊपर, तो बहुत ही मज़ा आता है। मैंने बहुत बार बनाई है ये रेसिपी, बहुत बढ़िया लगती है। चलिए ये ग्रिल प्लेट रख दीजिए इसके ऊपर, गैस के ऊपर, और ये जो हमने जो सीख के अंदर डाल के रखी है ये रख दीजिए, और इसके ऊपर ये जो हमने साइड पर तेल याद है निकाला था, अब यही वाला फ्लेवरफुल तेल लगाते जाएं और इसे चारों ओर उलट-पलट करते हुए ग्रिलिंग स्पॉट्स दिला दीजिए। अब आप एक चाहें तो एक साथ 3 रख सकते हैं, चाहे तो एक-एक करके रखें। अच्छा, आपके पास ये सीख नहीं है और आपके पास ग्रिलिंग प्लेट है तो आप सारे पीसेस ग्रिलिंग प्लेट के ऊपर पहले लगा दीजिए और इसका चूल्हा चालू कर दीजिए मीडियम आंच पर, और उसके ऊपर तेल लगाते जाएं और उसे उलट-पलट करते हुए ग्रिल करते जाएं। तो वो भी एक तरीका है। तो उसके हिसाब से आपको, आपके पास ग्रिलिंग प्लेट है और सीख नहीं है, या, यानी कि ये कांडियां नहीं है, तो वो भी आपका हो सकता है। तो या फिर कुछ भी नहीं है आपके पास, ये ग्रिलिंग प्लेट भी नहीं है और सीख की ये जो सलिए भी नहीं है, तो मैंने जैसे आपको बताया चिमटे से या फिर फोक की मदद से एक-एक करके आप ग्रिल कर सकते हैं डायरेक्टली चूल्हे के ऊपर। चलिए ये सारे ग्रिल हो चुके हैं, आप देख सकते हैं बढ़िया लग रहे हैं माशाल्लाह, कितने खूबसूरत लग रहे हैं। एक मिनट अभी भी थोड़ा बाकी है हमारा, ये देखिए क्या बढ़िया लग रहे हैं माशाल्लाह। चाहे तो सीख एज it is आप प्लेट के ऊपर रख सकते हैं। मैं ये सीख में से निकाल लेती हूँ बंजारा टिक्कास को सारों को। अच्छा, साइड पर मैंने थोड़ा सा गरम करने वो ग्रेवी रखी हुई है ना, उसे गरम करने के लिए रख दिया था, अच्छी गरम हो गई है।
अब थोड़ा-थोड़ा अब हमारी ये जो टिक्का है बंजारा टिक्का के ऊपर मैं थोड़ा लगा रही हूँ। अच्छा, वो जो तेल याद है हमने साइड पर रखा था वो अभी भी थोड़ा बचा हुआ है, तो सबसे पहले मैं तेल लगा देती हूँ तो एक शाइन आ जाएगी हमारे ये टिक्कों के ऊपर और ये सारा तेल यूटिलाइज हो गया ना। अब मैं ये जो चिकन के ऊपर जो आ, मसाला है ये थोड़ा-थोड़ा banjaara tikka का जो मसाला बचा है ये लगा देती हूँ। आप चाहें तो दूसरा भी ये है कि जो मसाले के अंदर ये टिक्के को डाल दें और फिर गरम कर लें और फिर वैसा सर्व कीजिए। वैसा भी मैंने 2-3 बार सर्व किया है, बहुत ही बढ़िया और ज़बरदस्त लगता है। हाँ, ये तो मैं प्रेजेंटेशन के लिए ऐसा कर रही हूँ कि ये थोड़ा सा टिक्का दिखे तो आप लोगों को समझ में आए, नहीं तो उसमें दिखेगा नहीं ना, लेकिन वो भी बहुत ही बढ़िया लगता है। मोस्ट ऑफ द टाइम तो मैं वैसे ही कर लेती हूँ। तो चलिए ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा लजीज chicken banjara tikka. लग रहा है ना एकदम ऐसा लग रहा है ओवन में से बाहर आया है या फिर तंदूर से आया है। तो बस गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए। खटास, नमक और स्पाइस अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। अच्छा, मैंने खूब सारी टिक्कास की और तंदूर की और टंगड़ी कबाबों की recipe, मलाई वाली और काफ़ी ऐसी रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है। आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। वैसे ये जो दही वाली हरी चटनी है इसकी भी recipe लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर आप ये वाली recipe बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। recipe अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।